ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9 और prime time show Money Central में आपका स्वागत है। आज का शो आप कह सकते हैं डिफॉल्ट सेंट्रल है। चिंता मत कीजिए, बिल्कुल इत्मीनान रखिए, ये डिफॉल्ट भारत में नहीं हुए, लेकिन भारत के पड़ोसी मुल्क डिफॉल्ट कर रहे हैं। सर, क्या स्थिति है डिफॉल्ट की और कहां-कहां की आज हम बातचीत करेंगे अपने Money Central में?
शुभम, आज आ, का संस्करण इतनी सारी खबरों से पैक है कि हमें भी ये तय करना मुश्किल हुआ कि हम कौन-कौन सी चीज़ें इसमें लेंगे। भारत के पड़ोसी मुल्कों में तीनों तरफ लगभग संकट है और एक बड़ा संकट जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में आता है तो उसका छोटे मुल्कों पर कितना ख़राब असर पड़ता है, हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ तक आते आते श्रीलंका डिफॉल्ट कर गया है, नेपाल की क्राइसिस है और पाकिस्तान में भी आर्थिक संकट लगभग सर पर खड़ा हुआ है या चल रहा है, इस पर हम चर्चा करेंगे। और इसके अलावा देश के भीतर की भी कई सारी महत्वपूर्ण खबरें हैं और कुछ बड़ी खबरें तेल बाजार से भी हैं।
बिल्कुल, तो इन सब पर चर्चा होगी। मैं और अंशुमान जी आपको इस Money Central की यात्रा पर ले चलते हैं और सबसे पहले आप देखिए ऑन द शो. तो आज बातचीत शुरू होगी रूस से। डिफॉल्ट हुआ रूस, अब आगे क्या? तेल में क्यों आया नया उबाल? भारत के पड़ोस में लग गया डिफॉल्ट का रोग। बात पाकिस्तान की भी होगी, बदली सरकार में क्या-क्या बदलेगा, क्या सस्ता मिलेगा 5G और महंगा कर्ज अब शायद नहीं टल पाएगा, ऐसी पूरी आशंका है। ऐसी आशंका क्यों है, ये अंशुमान जी से समझेंगे और उन खबरों को विस्तार से उन पर चर्चा करेंगे जो ये संकेत दे रहे हैं कि भारत में अब महंगे कर्ज के दिन दूर नहीं है। लेकिन सबसे पहले रोज की तरह शुरुआत रूस से। रेटिंग एजेंसी एस एंड पी ने कहा है कि रूस ने विदेशी कर्ज पर डिफॉल्ट कर दिया। एजेंसी का कहना है कि कर्ज वापसी के लिए रूस अपनी करेंसी रूबल में पेमेंट का ऑफर कर रहा है, जबकि उसे डॉलर में पेमेंट करनी है। एस एंड पी का मानना है कि डॉलर में पेमेंट नहीं होने की वजह से रूस ने डिफॉल्ट किया है। उधर रूस पर नए आर्थिक प्रतिबंध लगाने की भी तैयारी चल रही है। अमेरिका और यूरोप तैयारी कर रहे हैं। नए प्रतिबंधों में क्या आ सकता है, सबसे ज्यादा आशंका इस बात की है कि रूस के तेल पर और गैस पर अंकुश लगाया जा सकता है। पूरी तरीके से रोक लगेगी, इसकी संभावना बिल्कुल नहीं है। सर, रूस ने कौन से बाजार में और किस तरह डिफॉल्ट किया?
शुभम, जैसे हमने शुरुआत में कहा था कि डिफॉल्ट पर हम चर्चा करेंगे, पहले हम समझ लें शब्द बार बार आज डिफॉल्ट हमारे चर्चा के बीच में आएगा। डिफॉल्ट का मतलब होता है जब कोई देश कर्ज चुकाने में चूकता है और जो कर्ज उसने अंतर्राष्ट्रीय बाजार से ले रखा है। आमतौर पर देशों के डिफॉल्ट, कंपनियों के डिफॉल्ट और व्यक्तियों के डिफॉल्ट से बिल्कुल अलग होते हैं, यह समझना जरूरी है। कोई देश जब कोई संप्रभु अर्थव्यवस्था कर चुकाने में चूकती है तो उसका मतलब काफ़ी बड़ा होता है, कोई कंपनी चूकती है तो उसका मतलब बिल्कुल बड़ा अलग होता है, और कोई व्यक्ति अगर समय पर अपना कर्ज नहीं चुका पाता तो अलग होता है। तीनों के लिए हम डिफॉल्ट का इस्तेमाल करते हैं। रूस से बात शुरू करते हैं। रूस का डिफॉल्ट सिलेक्टिव डिफॉल्ट है। दुनिया के देश दो तरह से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कर्ज चुकाने से चूकते हैं। एक कर्ज वो जो कर्ज का एक हिस्सा वो नहीं चुका पाते हैं और दूसरा वो कि वो अपना सारा कर्ज चुकाने से चूक जाते हैं। और वो दोनों केस आज हमारे सामने हैं शुभम।
बिल्कुल।
रूस का जो डिफॉल्ट है वो सिलेक्टिव डिफॉल्ट है। एसएनपी ने कहा कि उसको एक हिस्सा अपने कर्ज का चुकाना था, एक बॉन्ड का भुगतान करना था, जो नहीं आया क्योंकि रूस उसे उसका भुगतान रूबल में करना चाह रहा था। डॉलर में उनमें रूस की एक्सेस नहीं है, डॉलर का जो रिजर्व है उसमें रूस की पहुंच नहीं है और उसे प्रतिबंधों के तहत बंद कर दिया गया है। और उसका नतीजा ये हुआ कि रूस को वो, रूस वो कर्ज नहीं चुका पाया और स्टैंडर्ड एंड पुअर जो कि प्रमुख रेटिंग एजेंसी है उसने इसे डिफॉल्ट के तौर पर दर्ज किया। रूस को 4 अप्रैल तक का समय मिला था, 30 दिन का का ग्रेस पीरियड मिला था जिसके के भीतर उसे डॉलर का इंतजाम करके इस कर्ज को चुकाना था। और यहां से रूस के लिए एक कठिन राह शुरू हो गई है क्योंकि बाजार को ये समझ में आ गया है कि जब रूस इतने छोटे कर्ज का एक छोटा भुगतान नहीं दे पा रहा है तो आगे आने वाले छह महीनों में, सात महीनों में जो बाकी भुगतान आएंगे वो कैसे आएंगे आएंगे इसका पता नहीं। और यही वो चुनौती थी जिस पर Money Central में लगातार चर्चा कर रहे थे। तो रूस के डिफॉल्ट शुरू हो गए हैं, अंतर्राष्ट्रीय कर्ज कर्ज बाजार बहुत करीब से अब रूस के हर घटनाक्रम को देखने की कोशिश करेगा।
बात रूस की चलिए तो बात तेल गैस की भी होगी ही होगी। और सर जब हम और आप बात कर रहे हैं, करीब सवा तीन बजे का समय है, इस समय ब्रेंट क्रूड तीन फीसद से ज़्यादा उछल चुका है। अभी आ, ये तेजी क्यों आई है अचानक सर? एक ओपेक की बैठक भी होनी थी, उस बैठक में ऐसा क्या कुछ हो गया जो तेल का बाजार फिर उबलने लगा?
ये सबसे दिलचस्प घटनाक्रम है आज का। हम श्रीलंका के डिफॉल्ट से की तुलना में में अगर हम देखें तो ये आज की सबसे महत्वपूर्ण खबर है। कल हमने अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट देखी थी और इस बात की संभावना बनती दिखाई दे रही थी कि शायद कुछ उम्मीद ओपेक देशों से दिखाई देगी। दरअसल हम इस पर लगातार Money Central में चर्चा करते रहे कि यूरोप के देश ऐसी पेशबंदी कर रहे हैं जिससे क्रमशः रूस के तेल और गैस पर पाबंदी लगाई जा सके। कोयले पर पाबंदी लगा दी गई है। कल हमने अपने Money Central में स्पष्ट रूप से कहा था कि अगला चरण तेल पर पाबंदी का होगा, गैस सबसे आखिर में आएगी।
होगा
और इसके लिए कल वियना में ओपेक और देशों के साथ यूरोपियन यूनियन यूनियन के देशों की और अधिकारियों की एक बैठक हुई थी, जिस बैठक में यूरोपियन यूनियन ने ओपेक पर इस बात के लिए दबाव बनाया था कि जितना नुकसान अंतर्राष्ट्रीय बाजार में रूस का तेल आने से होगा, रूस करीब 10 billion dollar million barrel per day का का उत्पादन करता है, जिसमें से ऑलमोस्ट साढ़े चार मिलियन पर बैरल के आसपास रशिया का क्रूड ओईसीडी देशों को जाता है। यह कहा गया था कि अगर ओपेक देश, ओपेक देशों में खासतौर से सऊदी अरब और अमीरात जैसे बड़े उत्पादक अपना उत्पादन बढ़ा दें तो रूस पर प्रतिबंध लगाना आसान और सहज हो सकता है, क्योंकि उसके बाद यूरोप रूस के तेल की खरीदारी बंद कर देगा, क्योंकि बाजार में रूस में में बाकी देशों का तेल आना शुरू होगा। जैसी संभावना थी, ओपेक ने इसे तत्काल मना कर दिया है। ओपेक का कहना है कि तीन से चार मिलियन बैरल पर डे की शॉर्टफॉल पूरा करना उनके बस का नहीं। और दूसरा ये कि अगर आप ओपेक रूस की तरफ से ओईसीडी देशों को या यूरोप को जाने वाले तेल को देखें तो बहुत बड़ा उत्पादन है।
नहीं है,
ओपेक देशों ने इस बात से साफ मना कर दिया है। अब यहां से दो संकेत बाजार को मिले हैं। एक, बाजार में कीमतें ऊंची रहेंगी, हम लगातार इस पर कहते रहें, बल्कि हमने Economicom के एक संस्करण में इस पर विस्तार से चर्चा भी की थी। और दूसरा संकेत ये, ये है कि अब अगर यूरोप के देशों को रूस के तेल पर प्रतिबंध लगाना होगा तो उन्हें थोड़े समय के लिए तेल की महंगाई झेलनी होगी और यहाँ से यूरोप की दुविधा शुरू होती है, क्योंकि दुनिया के सबसे बड़े उत्पादक कार्टेल ने फिलहाल उत्पादन बढ़ाने से मना कर दिया है। संकेत यह है कि एक प्रयास शायद और होगा ओपेक देशों से बात करने का किसी तरह से, जिससे कि आ, कि उत्पादन में बढ़ोतरी की जा सके। आ, कुछ और अंतर्राष्ट्रीय पेशबंदी और राज कूटनीतिक प्रयास इसमें किए जाएंगे, लेकिन फिलहाल तेल बाजार में कीमतें सौ डॉलर से ऊपर हैं। रूस पर के ऑयल पर प्रतिबंध लगाने की तैयारी है और ओपेक ने उत्पादन बढ़ाने से मना कर दिया।
तेल की कीमतें 100 डॉलर से ऊपर हैं, 101 डॉलर सतासी सेंट के आसपास इस समय क्रूड ट्रेड कर रहा है। सर, क्रूड महंगा होगा, मुसीबतें हमारी भी बढ़ेंगी, बढ़ रही हैं, अभी कुछ ब्रेक लग गया है, क्या बढ़ोतरी पूरी पास ऑन हो गई है?
आज सुबह शुभम जो हमें मेरी बात हो रही थी इसे समझने के लिए कि आखिर तेल कंपनियों ने अभी तक भारत में कीमतें बढ़ाकर कितना कितनी बढ़ोतरी पास की है, तो जो आ, मन, पेट्रोलियम मंत्रालय और वित्त मंत्रालय के विशेषज्ञ सूत्र हैं वो बताते हैं कि लगभग पचानवे डॉलर पर बैरल तक की कीमत का का आ, की जो कॉस्ट बढ़ी है क्रूड की वो भारत में पास ऑन की जा चुकी है। मतलब दस रुपए के आसपास की बढ़ोतरी हम आ, लगातार एक चरणबद्ध तौर पर देख चुके हैं।
की जा चुकी है,
अभी से चार दिन पहले तक वो बढ़ोतरी जारी थी। अगर आप इसे समय के आधार पर देखें तो शायद जनवरी तक जितनी कीमत बढ़ी थी कच्चे आ, आ, कच्चे तेल की युद्ध शुरू होने से पहले आ, पहले वो उतना पैसा तेल कंपनियां हमारी आपकी जेब से निकाल चुकी हैं, हमारे ऊपर उसका बोझ डाल चुकी हैं।
उसको पास ऑन किया जा चुका है,
अब अगले चरण पर सरकार पेट्रोलियम मंत्रालय और वित्त मंत्रालय के बीच विचार विमर्श चल रहा है कि इसके बाद जो कीमत बढ़ी है, यानी इसके बाद बीच में क्रूड 110 115 तक गया था, क्या तेल कंपनियों ने उस पर उस रेट पर खरीद की है या नहीं, इसके बाद की जो बढ़ोतरी है उसे कैसे पास ऑन किया जाएगा उस पर रणनीति बन रही है। लेकिन एक चरण और बढ़ोतरी का इसमें रहेगा, क्योंकि इसका संकेत हम रिजर्व बैंक की मौद्रिक पॉलिसी समीक्षा से मान सकते हैं, जिसने पचानवे डॉलर से सत्तानवे डॉलर पर बार, बार, पर बैरल का रेट एवरेज एस्टिमेट किया है।
बिल्कुल
अंतर्राष्ट्रीय बाजार के संकेत भी शुभम इस तरीके के हैं कि पूरा साल कम से कम पचासी डॉलर नब्बे डॉलर से ऊपर के तेल के साथ, कच्चे तेल के साथ भारत के लिए बीतेगा, जो भारत की सहन शक्ति से कम से कम बीस डॉलर ज्यादा है।
ज़्यादा है,
भारत की सहन शक्ति सत्तर से पचहत्तर डॉलर पर बैरल की है और उससे पचासी और पचानवे डॉलर पर बैरल का ब्रेंट हमको मिलता है, तो भारत की सहन शक्ति के ज़्यादा है। तो अगर सरकार तत्काल मान लीजिए अभी थोड़ी बहुत कीमतों में बढ़ोतरी नहीं भी करती, उसे टाल भी जाती है, तो कट कीमतें घटने की कोई उम्मीद या कोई संभावना भारतीय बाजार में पेट्रोल डीजल सस्ते होने की फिलहाल तात्कालिक तौर पर कोई सूरत कहीं से नहीं दिखाई देती, जब तक कि केंद्र या राज्य सरकारें अपने टैक्स में कटौती ना करें।
कोई उम्मीद नहीं। और टैक्स में कटौती अभी आसान इसलिए नहीं है क्योंकि जीएसटी का कंपनसेशन खत्म होने वाला है, तो राज्य तो ये कतई बर्दाश्त नहीं कर सकते कि वो जो उनके स्रोत हैं टैक्स के वो कम किए जाएं। और ऐसे में आप ये मान के चलिए कि पेट्रोल डीजल की महंगाई से हमें और आपको लंबे समय तक लड़ना ही है। चलिए अब रूस से चलते हैं श्रीलंका। श्रीलंका में आर्थिक संकट गहराता ही जा रहा है। मंगलवार को श्रीलंका ने आधिकारिक तौर पर कर्ज अदायगी में असमर्थता जताई है। श्रीलंका ने इक्यावन अरब डॉलर के विदेशी कर्ज पर डिफॉल्ट की बात कही है। आर्थिक संकट से निपटने के लिए श्रीलंका अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ से बेल आउट का इंतजार कर रहा है। सर, श्रीलंका डिफॉल्ट कर गया, अब आगे क्या
जब कोई कंट्री डिफॉल्ट, ये बड़ा सवाल है और ये सवाल आ, लगातार आ, जब दुनिया में कोई देश डिफॉल्ट करता है तो सबसे बड़ा और स्वाभाविक सवाल आता है कि देश अब करेगा क्या, इसके बाद की परिस्थिति क्या होगी।
करेगा क्या?
एक तो सॉवरेन डिफॉल्ट दुनिया में नए नहीं है, ऑलमोस्ट दुनिया के ज़्यादातर बड़े देश डिफॉल्ट कर चुके हैं। दुनिया के इतिहास में रिकॉर्ड किया गया पहला डिफॉल्ट पंद्रह सौ सत्तावन में में स्पेन ने किया था, जब स्पेन के प्रिंस फिलिप कर्ज देने से चुकाने से आ, आ, से चूक गए थे। उसके बाद से जो सबसे ताजे बड़े डिफॉल्ट हमारी निगाह में उसमें अर्जेंटीना का 2001 का डिफॉल्ट और ग्रीस का सबसे ताज़ा डिफॉल्ट जो 2008-9 में हुआ था वो हमारे सामने थे।
ग्रीस का डिफॉल्ट
उनकी उन्हीं उसी श्रृंखला में श्रीलंका का डिफॉल्ट है। अब यहाँ से दो देशों को दो बड़े रास्तों की तरफ, दो बड़े कठिन रास्तों की तरफ जाना पड़ता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में आ, किसी देश के डिफॉल्ट हो जाने का मतलब उसका सब कुछ खत्म हो जाना नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि वो देश खत्म हो जाता है, सारी चीजें खत्म हो जाती हैं। दो विकल्प होते हैं इन देशों के पास। ये पहले जो इनके लेंडर्स हैं जिनसे इन्होंने कर्ज लिया है उनसे ये बात करके अपने डेट की रिस्ट्रक्चरिंग करते हैं। डिफॉल्ट घोषित करना इसलिए जरूरी है और श्रीलंका और रूस के रूस के कर्ज चुकाने में चूकने में यह फर्क है कि रूस सेलेक्टिव डिफॉल्ट हुआ है, एक कर्ज के एक छोटे से हिस्से के भुगतान में में चूका है और श्रीलंका अपने पूरे इक्यावन अरब डॉलर का जितना विदेशी मुद्रा कर्ज है या विदेशी कर्ज है उसको पूरे पूरे को चुकाने में चूक गया है।
उसमें चूक गया,
अब यहां से श्रीलंका को एक तरफ अपने कर्जदार देशों से और कर्जदार कंपनियों से या दुनिया के बॉन्ड बाजार में जो निवेशक हैं उनसे बहुत सख्त सौदेबाजी करनी होगी और ये लगभग हमें शेक्सपियर के शाइलॉक वाले जमाने की याद दिलाती है, है आ, ज, आ, आ, क्योंकि जब दुनिया के बॉन्ड बाजार में कोई देश डिफॉल्ट होता है तो दुनिया में कर्ज देने वाले देश एकदम शाइलॉक जैसे जैसे महाजनों की तरीके से व्यवहार करते हैं, क्योंकि उनको दिखता है कि डिफॉल्ट होने का मतलब देश की इकॉनमी चौपट हो चुकी है, अर्थव्यवस्था के पास में कुछ नहीं है और इसलिए वो कर्ज कैसे चुकाया जाएगा।
याद दिलाना
तो एक तरफ ये सौदेबाजी शुरू होगी।
कैसे चुरा है,
श्रीलंका को आ, को बहुत सारी चीजें दिखानी पड़ेंगी एसेट्स के तौर पर कि हमारे पास ये भी है, हमारे पास ये भी है, पर उससे दुनिया के कर्ज देने वाले लोग नहीं मानेंगे। पीछे खड़ा होगा आईएमएफ। अब इसीलिए आज श्रीलंका के अपने अपने ऑफिशियल बयान में कहा कि आईएमएफ से बेल आउट की बात चल रही है। जब आईएमएफ आएगा, आईएमएफ मंजूर करेगा कि हम श्रीलंका को तात्कालिक तौर पर विदेशी मुद्रा की सहायता देते हैं, तब वहां से बॉन्ड होल्डर्स को दिखाई देगा कि आईएमएफ इसके पीछे है और ये विदेशी मुद्रा देश के भीतर आ रही है और फिर उससे कर्ज को चुकाने की प्रक्रिया शुरू होगी।
हम्म।
कर्ज पे ब्याज दरें बढ़ेंगी, भुगतान का समय बढ़ेगा और लोन की रिस्ट्रक्चरिंग का प्रोसेस शुरू होगा।
दूसरी बहुत महत्वपूर्ण चीज कि आईएमएफ जब आएगा तो वो अर्थव्यवस्था को सर के बल खड़ा करने और पूरी व्यवस्थाएं बदलने की शर्त के साथ आएगा। तो वो जो ऑस्टेरिटी मेजर्स हैं, बहुत सख्त खर्च पर नियंत्रण, फिजूल खर्ची पर कमी, पाकिस्तान हमारे सामने है। देखिए, पाकिस्तान ने, आ, ने इमरान खान सरकार से कहा था कि अपने आप इनकम टैक्स बढ़ाइए और पेट्रोल डीजल पर टैक्स बढ़ाइए, नहीं तो इकोनॉमी क्राइसिस में, में पहुंच जाएगी। इमरान खान उसके लिए तैयार नहीं हुए और पाकिस्तान का, का जो बेल आउट पैकेज है वो फंसा हुआ है इस मामले में, उस पर, पर चर्चा चल रही। तो अब श्रीलंका की सरकार को आईएमएफ की शर्तों के तहत अपनी अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से बदलना होगा और ठीक करना होगा, जिसकी कीमत वहां के आम लोग चुकाएंगे, उनकी उनकी मुश्किलें बढ़ेंगी।
आम लोग चुकाएंगे
और हमेशा डिफॉल्ट शुभम, हमेशा किसी भी देश के डिफॉल्ट अंतर्राष्ट्रीय कारणों से ज्यादा उस देश की अपनी गलत आर्थिक नीतियों के कारण होते हैं।
होते हैं।
श्रीलंका उसका सबसे बड़ा उदाहरण हमारे सामने है, जहां एक अच्छे खासे देश को जिसकी अर्थव्यवस्था की सीमाएं थीं और हर देश की अर्थव्यवस्था की सीमाएं होती, सरकारें उसे समझती हैं या नहीं समझती हैं, उन्होंने देश के लोगों के लोगों की जिंदगी गलत फैसलों से नर्क कर दी। और अब बहुत लंबा समय लगेगा श्रीलंका को इस डिफॉल्ट के बाद, सॉवरेन डिफॉल्ट के चक्र से निकलने के लिए और आईएमएफ के, के प्लान से बाहर आने के लिए। ग्रीस अभी तक फंसा हुआ है, जूझ रहा है। अर्जेंटीना तो कब से जूझ रहा है इस समस्या से, और लगभग वैसी परिस्थिति हमारे दूसरे पड़ोसी देश में भी दिखाई दे रही है।
बिल्कुल, डिफॉल्ट का एक असर करेंसी पर भी होता है। करेंसी पर हम बात करेंगे, लेकिन श्रीलंका के बाद हम नेपाल की तरफ चलते हैं, क्योंकि नेपाल में भी स्थितियां बहुत अच्छी नहीं है। नेपाल में भी अपने जो भी गैर ज़रूरी वस्तुओं का आयात था उस पर रोक लगा दी, क्योंकि वहां भी आर्थिक संकट गहराने लगा। विदेशी मुद्रा भंडार को कम होने से बचाने के लिए नेपाल ने एक कदम उठाया है, लेकिन नेपाल के इस कदम का असर भारत पर भी पड़ सकता है, क्योंकि भारत उसका सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है। विदेशी मुद्रा भंडार कम हुआ, उसे रोकने के लिए क्या कीजिए, आयात मत कीजिए। तो जो देश आयात निर्यात करते हैं, जिनसे आयात होता है श्रीलंका में, उन पर असर पड़ेगा ही पड़ेगा। 2021 के दौरान भारत से नेपाल को करीब 9.6 अरब डॉलर का सामान निर्यात हुआ था। भारत से नेपाल में मुख्य तौर पर पेट्रोलियम प्रोडक्ट, गाड़ियां, अनाज, दवाएं, स्टील, सीमेंट, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, ये सब कुछ निर्यात होता है। सर, करेंसी हम समझेंगे, चाहे वो पाकिस्तान के संदर्भ में हो, नेपाल के संदर्भ में हो, श्रीलंका के संदर्भ में हो, लेकिन उससे पहले मैं ये जानना चाहूंगा नेपाल की इकोनॉमी के साथ आखिर हुआ क्या?
नेपाल भी उसी तरीके की छोटी अर्थव्यवस्था है। नेपाल एक लैंडलॉर्ड कंट्री है, नेपाल के पास निर्यात करने के लिए बहुत कुछ नहीं है। नेपाल कुछ ऐसी चीज़ों का निर्यात करता है जो जो रूटिंग है या ट्रांजिट एक्सपोर्ट जिसको हम कहते हैं, जिसमें कि सनफ्लावर ऑयल और बाकी चीज़ें नेपाल के जरिए आती हैं, बाकी देशों में जाती हैं। कच्चे तेल की कीमतों ने नेपाल को नेपाल नेपाल की अर्थव्यवस्था को प्रभावित किया। नेपाल में ये संकट पिछले पाँच छः महीनों के बाद कोविड के आ, का लॉकडाउन हटने के बाद आया। जो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण खबर है कि नेपाल की सरकार ने वहां के नेपाल राष्ट्र बैंक यानी नेपाल का जो रिजर्व बैंक या फेडरल रिजर्व है उसके के प्रमुख को हटा दिया है, सैक कर दिया है, महाप्रसाद अधिकारी अधिकारी को हटा दिया गया है।
हटा दिया है।
नेपाल में जहां से समस्या शुरू होती है वो इस तरह से शुरू होती कि जैसे ही बाजार खुले और कोविड का लॉकडाउन हटा, नेपाल ने ने काफ़ी बड़ा हिस्सा आयात पर खर्च कर दिया, जबकि नेपाल के पास विदेशी मुद्रा कम थी, अंतर्राष्ट्रीय बाजार की परिस्थितियां बहुत ज़्यादा माफिक नहीं थी, एनर्जी और की कीमतें बढ़ रही थी। ऐसा बताया जाता है कि नेपाल ने बहुत सारा ऐसा निर्यात किया जिसमें कई सारे लग्जरी प्रोडक्ट्स थे, जो खबरें काट वहाँ के अखबारों की, जो स्थानीय अखबारों की खबरें और मीडिया की रिपोर्ट्स बताती हैं, और जिसका असर नेपाल के विदेशी मुद्रा भंडार पर दिखाई पड़ा। नेपाल का विदेशी मुद्रा भंडार शुभम पिछले साल जन्म फर अक्टूबर में से मैं जो आंकड़ा मेरे पास मिल रहा है पिछले पिछले वाला अक्टूबर अक्टूबर से से घटकर सोलह दशमलव दो परसेंट गिरा है। पिछले साल अक्टूबर में एक दशमलव उनतालीस ट्रिलियन रुपीस था नेपाल के रुपए में, जो अब घट के करीब एक दशमलव सत्रह ट्रिलियन रुपीस के आसपास आ गया है। और अब नेपाल को ये करना पड़ा कि इस सीमित विदेशी मुद्रा के आधार पर, क्योंकि कोई बड़ा एक्सपोर्ट नहीं है, विदेशी मुद्रा आने की संभावनाएं बहुत सीमित हैं, बहुत थोड़ा सा ट्रेड है, और चूंकि अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड में अभी नेपाल को बहुत ज़्यादा स्पेस मिलने की संभावना नहीं है, नेपाल को अपने आयात पर प्रतिबंध लगाना पड़ा है और उसमें भी आयात पर बड़ा प्रतिबंध भारत से होने वाले आयात पर लगा है।
लगाना पड़ा,
ने, नेपाल की, की परिस्थिति श्रीलंका और पाकिस्तान से अलग है। नेपाल में डिफॉल्ट की स्थिति नहीं, पर नेपाल में बैलेंस ऑफ पेमेंट की क्राइसिस दिखाई दे रही है, जो हमने नब्बे के दशक में भारत में देखी थी, क्योंकि नेपाल का के आयात की जरूरतें ज़्यादा हैं और विदेशी मुद्रा भंडार सीमित है।
क्राइसिस आती है,
सरकार सतर्क हो गई है, उसने विदेशी मुद्रा भंडार के के किफ़ायत से खर्च की प्रक्रिया शुरू की है, और इस किफ़ायत से खर्च की प्रक्रिया का के जो निगेटिव असर होते हैं, जब कोई देश अपने विदेशी मुद्रा भंडार के इस्तेमाल पर पाबंदियां लगाता है या उससे कम आयात करता है, तो इसका सबसे बड़ा असर पड़ता है महंगाई पर, क्योंकि जो चीज़ें बाजार में उपलब्ध है उनकी आपूर्ति कम होती है और उनकी कीमतें बढ़ती हैं। और दूसरा असर पड़ता है, है उस देश की करेंसी पर, जिस पर हम आगे आ, आ, चर्चा करेंगे।
चर्चा करेंगे। सर, करेंसी की चर्चा से पहले एक सवाल मेरा भारत पर, क्योंकि नेपाल बड़ा ट्रेड पार्टनर है, बड़ा व्यापारिक, हमारा बहुत सारा निर्यात वहाँ होता है, भारत को किस तरीके की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा?
शुभम, नेपाल नवा सबसे बड़ा, नाइन्थ सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है भारत के। जो टॉप दस व्यापार भागीदार हैं निर्यात की दृष्टि से, उसमें नेपाल भारत का नवा नाइन्थ नंबर का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है और भारत का नेपाल के साथ ट्रेड बैलेंस भारत के पक्ष में है, यानी भारत नेपाल को ज़्यादा निर्यात करता है और नेपाल से कम आयात होता है।
मतलब कम आयात करते हैं।
नाइन पॉइंट सिक्स बिलियन डॉलर का आंकड़ा अभी शुभम ने बताया जो भारत के निर्यात का है। दिक्कत यह है कि भारत के लिए अचानक ये आयात बंद हो जाना सबसे बड़ी चुनौती है। भारत के का एक पूरा कारोबारी हिस्सा, जिसमें कि खाद्य तेल भी है, पेट्रोलियम भी है, गाड़ियां भी हैं, ऑटोमोबाइल भी है, ये सब नेपाल को जाते थे और नेपाल की अर्थव्यवस्था में काफ़ी बड़ी आपूर्ति भारत के जरिए होती थी। अब आयात बंद हो जाने के कारण भारत की बहुत सारी कंपनियों को नुकसान होगा, उनके लिए उनके बिजनेस मॉडल्स लड़खड़ाएंगे और उन्हें आने वाले समय में में ये संकट कितना लंबा चलेगा। हमेशा ध्यान रखना जरूरी है कि विदेशी मुद्रा भंडारों में अचानक बढ़ोतरी नहीं होती, कोई उसकी कोई उसकी कोई जादू की छड़ी या कोई मैजिक वर्ड नहीं है कि आपने अचानक विदेशी मुद्रा भंडार को बढ़ा लिया, क्योंकि वो बढ़ते ही बढ़ते बढ़ता है।
बिल्कुल
नेपाल को अपनी अर्थव्यवस्था में बदलाव करना पड़ेगा, निर्यात बढ़ाने पड़ेंगे, विदेशी मुद्रा भंडार के स्रोत बढ़ाने होंगे।
तब जाकर कहीं वो पैसा आएगा। तो नेपाल के से कारोबार रिश्ते रखने वाली कंपनियों में काफ़ी बेचैनी है और काफ़ी दबाव वो महसूस कर रही हैं क्योंकि उनके निर्यात में पे बड़ा असर पड़ेगा। और ये 9.6 बिलियन डॉलर बड़ा नंबर है, ऑलमोस्ट 10 अरब डॉलर के आसपास का नंबर है जो जिस पर जिस पर सीधा असर हमें दिखाई देगा।
बड़ा नंबर है। बिल्कुल सर, अब बात मुद्रा पर, क्या असर होगा अब नेपाल की या श्रीलंका की मुद्रा पर?
आ, दो महत्वपूर्ण चीजें समझना जरूरी, एक कंट्री जो डिफॉल्ट करता है और एक कंट्री जो क्राइसिस में फंसता है, दोनों की परिस्थितियां एक ही जैसी हैं। रूस के साथ हम शुरू करें तो रूस के रूबल की बहुत बुरी हालत हुई, हालांकि रूस का रूबल अब थोड़ा बेटर स्थिति में आया है, जो तेल की तेल की आपूर्ति जारी रखने के कारण, इस पर हमने कल विस्तार से चर्चा की थी। श्रीलंका की करेंसी, श्रीलंका जब डिफॉल्ट स्वीकार कर लेगा और आईएमएफ के नेगोशिएशंस में जाएगा, दुनिया के बॉन्ड होल्डर्स के साथ मेज पर बैठेगा, तो जो हर उस बैठक के बाद श्रीलंका की करेंसी थोड़ा और कमजोर होगी। इस समय श्रीलंका की करेंसी करीब 345 श्रीलंकन रुपए के बराबर है डॉलर की तुल, की तुलना में, और उसकी यही वजह है कि भारत को श्रीलंका के को किसी भी चीज़ की निर्यात करने में दिक्कत हो रही है।
एक डॉलर,
इंडियन ऑयल के की तरफ से ऐसी खबरें हैं कि इंडियन ऑयल अगर नेपाल को कोई तेल बेचना भी चाहे तो करेंसी इतनी ज़्यादा डिवैल्यू है कि भारत को उस निर्यात से नुकसान होगा। आ, यही स्थिति लगभग हमें नेपाल की दिखाई दे रही है, जहां पर सौ एक सौ तेईस नेपाली रुपए के, के आसपास करेंसी का डिवैल्यूएशन है, और अब यह दबाव हमें नेपाल की करेंसी पर भी आने वाले समय में दिखाई देगा। तो जब भी कोई देश अपने कर चुकाने में चूकते हैं, उनके विदेशी मुद्रा भंडार आ, आ, कम हो जाते हैं, तो उनकी जो अपनी मुद्राएं हैं उनकी ताकत बुरी तरह टूटती है। और ये दोनों देश अब डिफॉल्ट के बाद एक करेंसी क्राइसिस में में फंसेंगे और हमें आ, इस करेंसी क्राइसिस से उनके उनके उभरने में अंतर्राष्ट्रीय मदद के अलावा उनके पास कोई रास्ता नहीं है।
कोई रास्ता नहीं,
हाँ, अगर नेपाल को या श्रीलंका को विदेशी को आईएमएफ से सहायता मिलना शुरू होती है तो हम इनकी करेंसी में बढ़ोतरी देखेंगे, पर ये दोनों करेंसीज ट्रेडिंग की दृष्टि से और ज़्यादा समस्या बनती है। और इसीलिए होता है कि अगर नेपाल को, को अब कोई ट्रेड करना होगा तो वीक करेंसी के आधार पर ट्रेड करने में देश को नुकसान होता है।
नुकसान होगा। बिल्कुल सर, नेपाल और श्रीलंका के बाद चलते चलते पाकिस्तान पर भी एक टिप्पणी आपकी, वहां सरकार बदल गई, आईएमएफ से पैकेज मिल पाएगा क्या?
पाकिस्तान के स्टेट बैंक का के अध्यक्ष का बयान आज चर्चा में है कि पाकिस्तान की आईएमएफ के साथ चर्चा चल रही है और उन्होंने कहा कि वे खुशखबरी पाकिस्तान को जल्दी देंगे। हालांकि पाकिस्तान में खुशखबरियों की बहुत ज़्यादा कमी है, लेकिन पाकिस्तान को चूंकि फरवरी में एक हिस्सा आईएमएफ से मिलने वाली सहायता का मिल चुका था, तो पाकिस्तान की स्थिति इस पॉलिटिकल ट्रांजिशन में जो टर्मॉइल है, जो, जो राजनीतिक उठा उठापटक है, उस बीच में पाकिस्तान के पास विदेशी मुद्रा भंडार में थोड़ी आपूर्ति है। लेकिन आईएमएफ से पैसा तभी मिलेगा जब आने वाली नई सरकार जो वहां आ रही है वो उन सारी शर्तों को मानेगी जो शर्तें आईएमएफ ने दी थी, जिसमें कि टैक्स बढ़ाना, पेट्रोल डीजल महंगा करना, और वो परिस्थिति फिर वही राजनीतिक रूप से नई सरकार के लिए बहुत बड़े बड़ी समस्या होगी कि ऐसी स्थिति में जबकि कोविड लॉकडाउन रहे हैं, रोजगार नहीं है, बेकारी है, उस बीच में आईएमएफ की शर्तें मानकर अपने आप को अपने यहाँ टैक्स बढ़ाना और लोगों की ज़िंदगी जीने की लागत लागत बढ़ाने की चुनौती होगी। तो आईएमएफ का का अगला पैकेज या अगली किश्त या सहायता का अगला हिस्सा पाकिस्तान तक पहुंचेगा, वो इस बात पर निर्भर करेगा कि आने वाली नई सरकार कितनी सख्ती से उन शर्तों को लागू करती है जिन्हें लागू करने में इमरान खान असहज हो गए थे और उन्होंने उस पर पूरी तरह से सहमति जाहिर नहीं की थी।
ऐसा है जो गए थे। बिल्कुल, यानी कि जनता वहाँ की भी परेशान होगी, क्योंकि अगर सरकार सख्ती करेगी, सख्ती में आप टैक्स बढ़ाएंगे, महंगाई बढ़ेगी और जनता पर इसकी मार पड़ेगी। पड़ोसियों का, अन्य मुल्कों का हाल लेने के बाद अब लौटते हैं भारत पर। कुछ खबरें भारत की हो जाएं। भारत की खबरों के सफर पर निकले। सबसे पहले देखिए कार बाजार की स्थिति। भारत का कार बाजार कोविड के बाद कुछ बदला बदला नजर आ रहा है। क्या बदलाव हैं ये, देखिए पवन पांडे की स्पेशल रिपोर्ट।
कोविड के अंधे मोड़ के बाद कार बाजार का सूरत हाल ही बदल गया। छोटी कारों की संख्या सड़कों पर घटने लगी, बड़ी गाड़ियां फर्राटा भर रही। 2018-19 ही तो था। कार बाजार में छोटी कारों की हिस्सेदारी 26 फीसद की होती थी, जो बीते साल घटकर 10 फीसद रह गई। जी हां, सही सुना, सिर्फ 10 फीसद। छोटी कार मतलब जो पांच लाख रुपए के भीतर आ जाए। इनके ग्राहक कौन थे? अरे वही लोग जो कार की सवारी का ख्वाब पाले मोटरसाइकिल पर चल रहे थे। इंतजार बस डाउन पेमेंट के लिए बोनस मिलने या एफडी पकने का था। कोविड ने केवल इनकी कमाई नहीं, कार खरीदने की उम्मीद ही तोड़ दी। ये अब तभी लौटेंगे जब कोविड की लहरों का डर खत्म होगा, नौकरी चलती रहने की उम्मीद बंधेगी और कमर तोड़ महंगाई सीधे होने का मौका देगी। लेकिन ये दिल्ली अभी दूर है और इस दिल्ली की दूरी को कारों की बढ़ती कीमतों ने और बढ़ा दिया है। रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से बेस मेटल और क्रूड ऑयल की कीमतों में आई तेजी ने वाहन कंपनियों के लिए इनपुट कॉस्ट बढ़ा दी। इस वजह से कंपनियों ने कारों के दाम बढ़ा दिए। देश की सबसे बड़ी कंपनी मारुति इस साल कीमतों में तीन बार इजाफा कर चुकी है।
जनवरी 2021 से मार्च 2022 के बीच कंपनी की कारें 8.8 फ़ीसद तक महँगी हो गई हैं। कार बाज़ार की कहानी में कोविड तो संकट का चरम था, मुश्किलें तो कोरोना से पहले ही शुरू हो गई थी। साल 2019-20 में कुल सत्ताईस लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ उन्नीस कारें बिकी। ये आंकड़ा 2018-19 में तैंतीस लाख सतहत्तर हज़ार तीन सौ नवासी का था। यानी कंज्यूमर का कॉन्फिडेंस तो कोविड से पहले ही डोल रहा था, लेकिन सरकार ओला उबर की आड़ में छुपकर इस मंदी को नकार रही थी। कहानी अभी पूरी नहीं हुई है, आँखों देखा ताजा हाल और सुन लीजिए। कार शोरूम पर हफ्तों की वेटिंग के बोर्ड टंगे हैं। एस यू वी सेवन हंड्रेड के लिए डेढ़ साल की वेटिंग है। किया कैरेंस पर साल भर की, थार खरीदने वालों को आठ महीने तो क्रेटा वालों को नौ महीने का इंतजार करना पड़ेगा। हर जगह कारण एक ही है, चिप शॉर्टेज की वजह से पूरी क्षमता से उत्पादन नहीं हो पा रहा। हालात सुधरने में करीब साल भर का वक्त लग जाएगा। छोटी गाड़ियों के तलबगार अभी भी कम हैं। दस लाख से ऊपर की गाड़ियों की मांग अच्छी है। इस सेगमेंट में बाजार में हिस्सेदारी बीते दो साल में पांच फ़ीसद से बढ़कर ग्यारह फ़ीसद हो गई है। इस सेगमेंट में टाटा मोटर्स हुंडई को पछाड़ रही है। टॉप पर टाटा की नेक्सॉन है। सबसे ज्यादा बिकने वाली पाँच में से दो कारें टाटा की ही हैं। पहली नेक्सॉन और दूसरी पंच। वेन्यू और क्रेटा बाजार में पिछड़ी हैं। छोटी गाड़ियों की बिक्री पर असर पड़ने से बाजार की लीडर मारुति को नुकसान हुआ है। वित्त वर्ष 2019 में कार बाजार में मारुति की हिस्सेदारी इक्यावन फ़ीसद से ज्यादा थी, जो 2022 में घटकर करीब तिरालीस फ़ीसद पर आ गई है। मोटी बात ऐसे समझिए कि एंट्री लेवल कार खरीदने वालों की संख्या कम है और 10 लाख से ऊपर की कार खरीदने की क्षमता रखने वालों को कारें मिल नहीं रही हैं। यानी कार बाजार का हाल बीते तीन सालों से ऐसा है कि मानो किसी व्यक्ति के पैर में चोट लगी थी, वो धीरे-धीरे चल रहा था कि पैर की हड्डी ही टूट गई। Money9 के लिए पवन पांडे।
सर, कार बाजार का हाल तो देख लिया, दस लाख की से ज़्यादा की गाड़ियों पे वेटिंग है। छोटी गाड़ियों वाले जो खरीदार थे, जो लोअर मिडिल क्लास जिसे आप कह सकते हैं, वो पूरी कोशिश करके जो कार पर आता है वो अभी छिटका हुआ है, ठिठका हुआ है, उसकी आय नहीं है। क्या आपको लगता है बीते तीन चार साल से ये सेक्टर सर दिक्कतों में है? बी एस सिक्स ले लीजिए, एन जी टी का फैसला ले लीजिए, उसके बाद गांव की मंदी ले लीजिए, अब ये स्थिति है। क्या तस्वीर दिखाता है अर्थव्यवस्था की कार का, अगर कार बाजार की रोशनी में देखें?
शुभम, ये आ, मुझे लग रहा है कि भारत के कार बाजार में बहुत बड़ा ट्रांजिशनल शिफ्ट है, बहुत बड़ा उलटफेर है जो कोविड के सहारे, कीमतें बढ़ने के सहारे, महंगाई के सहारे आ रहा है और इस उलटफेर की हमें उम्मीद नहीं थी और किसी को भी ये उलटफेर अच्छा नहीं लगेगा। भारत में वो लोग जिन्हें कार खरीद कर अपनी ज़िंदगी बेहतर करनी थी, उनके लिए अब कारें पहुंच से बाहर हो चुकी हैं, क्योंकि धीमे धीमे एंट्री लेवल कार की कीमतें छः लाख, साढ़े छः लाख और सात लाख रुपए के आसपास पहुंच रही हैं। एकदम जो आदमी चार से साढ़े चार लाख रुपए की कार एम कर रहा था उसके लिए सात लाख रुपए की कार खरीदना असंभव है। दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ है कि कारों की ऑपरेटिंग कॉस्ट, उसे उन्हें चलाने की लागत तो बढ़ती जा रही है पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी के कारण, यहाँ तक कि सीएनजी कीमतों में बढ़ोतरी के कारण।
बढ़ती जा रही है,
अगर आप कहें इलेक्ट्रिक व्हीकल तो उनको उनकी ओनरशिप कॉस्ट ज़्यादा है, उनको खरीदना महंगा है, फिर उसके बाद उनके लिए अभी नेटवर्क उपलब्ध नहीं है सारे लोगों के लिए, और छोटी कारों में तो और भी ज़्यादा महंगा है। और तीसरी महत्वपूर्ण बात है कि कारों की खरीदारी में एक बड़ा हिस्सा लोन का होता था। जब तक लोग उभरेंगे और हिम्मत करेंगे तब तक बाजार में कार लोन की दरें नौ फीसदी, साढ़े नौ फीसदी, दस फीसदी के आसपास पहुंच जाएंगी। अभी भी बहुत अच्छी रेटिंग वाले लोगों को आठ फीसदी, साढ़े आठ फीसदी के आस, के आसपास की दर पर कार लोन मिलता है। भारत का कार बाजार ये नहीं चाहता था। भारत की कार कंपनियां ये चाहती थीं कि इसके इस पिरामिड का बेस बड़ा होता जाए, ऊपर धीमे धीमे लोग बढ़ना शुरू करें। अब जो पूरा का पूरा बाजार है वो 10 लाख से ऊपर कार खरीदने की क्षमता वाले कुछ लोगों के बीच में सिमट गया, और वो बहुत ही, मैं जब कुछ कह रहा हूं तो वो बहुत ही छोटा हिस्सा है। अगर आप ओवरऑल कार की, की सेल्स, एक तो भारत का कार बाजार दुनिया, दुनिया में छोटा कार बाजार है क्योंकि बहुत कम लोग कितनी कारें बिकती हैं। हमने अगर नंबर के हिसाब से देखें, देखें तो सत्ताईस, सत्ताईस अट्ठाईस लाख कारें भारत में बिकती, इतनी बड़ी आबादी में केवल सत्ताईस अट्ठाईस लाख कारें बिकती, और उनमें भी जो 10 लाख से ऊपर की कारें उनकी संख्या बहुत कम है।
नंबर पूरे साल में सत्ताईस लाख है
तो ये बाजार धीरे धीरे एग्जैक्टली हार्डकोर के शेप रिकवरी का, का सबूत बनता जा रहा है कि जो नीचे वाले लोग जो बाइक से अपग्रेड करके कार पे जाना चाहेंगे उनकी उम्मीदें ध्वस्त हैं। हाँ, ऊपर जिन्हें अपनी पुरानी नौ लाख रुपए की कार बढ़ाकर पंद्रह लाख रुपए की कार खरीदनी है उनके लिए ये दिक्कत है कि उनके पास कार खरीदने का खरीद वो पैसा लेकर घूम रहे हैं, लेकिन कंपनियों के पास कार आपूर्ति के लिए उनके पास कार नहीं और लंबी वेटिंग लिस्ट है। ये स्ट्रक्चर भारत के ऑटोमोबाइल उद्योग के लॉन्ग टर्म की डिमांड के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि भारत को सस्ती कारें चाहिए और ज़्यादा लोगों को अपग्रेड करना होगा, होने की सुविधा चाहिए।
बिल्कुल, तो के शेप रिकवरी आप समझ सकते हैं इकोनॉमी में कार के बाजार की रोशनी में। 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी से पहले टेलीकॉम रेगुलेटर ट्राई ने स्पेक्ट्रम कीमतों में बड़ी कटौती का सुझाव दिया है। सोमवार को ट्राई ने अपनी रिपोर्ट में 5G स्पेक्ट्रम का बेस प्राइस चार सौ बानवे करोड़ रुपए प्रति यूनिट से घटाकर 317 करोड़ रुपए प्रति यूनिट करने का सुझाव दिया है। 700 मेगाहर्ट्ज बैंड के स्पेक्ट्रम के भाव को भी 40 फीसद घटाकर 3,927 करोड़ रुपए करने का सुझाव रखा है। सर, क्या ट्राई की सिफारिशों के बाद कंपनियां पूरे जोश से, उल्लास से, हर्ष से स्पेक्ट्रम की खरीद में पार्टिसिपेट कर पाएंगी?
मुझे इस बात की संभावना कम लगती है। उसकी दो वजह हैं। जो 5G का प्राइम बैंड है, जिसको 3300 से thirty six seventy hundred three thousand six hundred seventy hundred का जो मेगाहर्ट्ज़ का जो प्राइम बैंड है, इस पर कीमतों में करीब पैंतीस फ़ीसदी की कमी की गई है। कंपनियाँ यहाँ पचानवे फ़ीसदी की कमी मांग मांग रही थी, क्योंकि भारत में टेलीकॉम बाजार में वैसे भी दरें काफ़ी बढ़ चुकी हैं और उन्हें सस, और उनके उनकी बैलेंस शीट पर दबाव है। टीआरआई ने इसमें और ज़्यादा कटौती क्यों नहीं सिफारिश की? कम से कम 50 फीसदी की कमी की संभावना तो आनी चाहिए थी, बेस प्राइस में वो नहीं आई। टीआरआई ने इसलिए नहीं किया कि उसे सरकार की तरफ से इस बात का कोई संकेत ही नहीं मिला कि सरकार स्पेक्ट्रम की नीलामी से पैसा जुटाना चाहती है या सस्ता 5G स्पेक्ट्रम देना चाहती है। अब आप एक हिसाब समझिए, भारत में पैन इंडिया लेवल के ऊपर अगर किसी कंपनी को अपनी 5G सर्विस लॉन्च करनी होगी तो उसे कम से कम 100 मेगाहर्ट्ज का के आसपास का बैंड स्लाइस चाहिए होगा।
चाहिए वो
अगर आप इस हिसाब से देखें कि जो चार सौ तीन सौ सत्रह करोड़ रुपए के आसपास का का प्राइस रखा गया है, जो 2018 में टीआरआई ने इसके लिए चार सौ बानवे करोड़ रुपए रखे थे, इस हिसाब से उस कंपनी को करीब इकतीस हज़ार सात सौ करोड़ रुपए का भुगतान करना पड़ेगा सरकार सरकार को स्पेक्ट्रम खरीदने के लिए।
करना पड़ेगा,
भारत में दोनों कंपनियां जियो और और एयरटेल शायद इतना महंगा 5G स्पेक्ट्रम खरीदना नहीं चाहेंगी। और अगर पूरे स्पेक्ट्रम को अगर आप मान लें कि सारा स्पेक्ट्रम अगर इस कीमत पर 35 परसेंट से 39 परसेंट की गिरावट के साथ भी बेचा जाता है तो टेलीकॉम ऑपरेटर्स को शुभम पाँच लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा सरकार को देने पड़ेंगे। हम स्पेक्ट्रम नीलामी में लगातार ये समस्या देख रहे हैं। पहले सरकारें ऊंची कीमत पर स्पेक्ट्रम बेचती हैं, फिर कंपनियां उसका कर्ज उसे चुकाने में डिफॉल्ट करती हैं और फिर सरकारें उसको एक के बाद एक सरकार उसका भुगतान टालती हैं और उसे लंबे समय के लिए ले जाती हैं। अभी यहाँ दिल्ली दूर है, अभी यहाँ एक एक खींचतान जरूर होगी। आ, सरकार को इस बीच में इंटरवीन करना होगा, उसे 5G स्पेक्ट्रम की लागत और ज़्यादा घटानी होगी और अगर वो लागत कम नहीं हुई तो 5G सर्विसेज सबके लिए ना तो सुलभ हो पाएगी, सस्ती होने की तो बात ही बात ही दूर है, क्योंकि कंपनियां शायद इस महंगे स्पेक्ट्रम पर बिड करने में ज़रूर हिचकेंगी क्योंकि उनकी तैयारियां सस्ते 5G स्पेक्ट्रम की तरफ थी।
बात ही छोड़ दीजिए,
तो यहाँ तैयारी ये है। वैसे अगर योजना देखी जाए तो इस साल इस साल शायद जुलाई अगस्त तक सरकार को स्पेक्ट्रम का ऑक्शन करना है और अगले साल से हमें 5G सर्विसेज के कम से कम पायलट भारत में रोल आउट होते दिखेंगे, ऐसी योजना बनाई गई थी। लेकिन यहाँ टीआरआई की सिफारिशों के बाद एक बार बड़ा विचार मंथन उद्योग और सरकार के बीच जरूर होगा।
होगा बिल्कुल। और स्पेक्ट्रम का प्राइस अगर नहीं घटाया गया तो अंशुमान जी की बात बिल्कुल आप स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं कि सुलभ तो छोड़िए, सस्ती सर्विस मिलना तो असंभव है। देश में बिजली संकट गहराता जा रहा है। कल हमने विस्तार से बात की थी, आपको बताया था, समझाया था कि क्यों भारत पर्याप्त कोयला और पर्याप्त उत्पादन क्षमता के बाद भी बिजली नहीं पहुंचा रहा है और आज देखिए इस पर रस्साकसी शुरू हो गई। आंकड़े बताते हैं कि समय रहते कोयले की ढुलाई के लिए अगर रेलवे ने अतिरिक्त व्यवस्था नहीं की तो जून के दौरान देश में बड़े बिजली संकट देखने को मिल सकते हैं। बिजली उत्पादन करने वाली कंपनियों के संगठन का कहना है कि कोयले की कमी की वजह से देश में कई संयंत्र पूरी क्षमता से उत्पादन नहीं कर पा रहे हैं। संगठन का मानना है कि कोयले की ढुलाई कम हो रही है, जिस वजह से उत्पादन प्रभावित हो रहा है। बिजली उत्पादन के लिए रेल, कोयला और ऊर्जा मंत्रालय मिलकर काम करते हैं और अभी ऐसा प्रतीत हो रहा है कि तीनों मंत्रालय एक दूसरे के कोर्ट में बॉल डालने की कोशिश कर रहे हैं। सर, यहाँ क्या रस्सा कसी है, क्या अपडेट है?
शुभम, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, पंजाब, हरियाणा, तमिलनाडु और राजस्थान, ये इतने राज्य हैं जहां सबसे पहले पावर आउटेज का खतरा दिखाई दे रहा है और इनमें से कुछ राज्यों में दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे की कटौती शुरू हो गई। महाराष्ट्र लंबे समय बाद, कई सालों बाद कंपलसरी मैंडेटरी पावर कट की तरफ जा रहा है क्योंकि पावर प्लांट्स का उत्पादन नहीं है। ये कल के बाद का अपडेट है, कल हमने विस्तार से बताया, से इस बारे में बताया था। सबसे बड़ी चुनौती ये है कि मार्च की तुलना में अगर आप पावर की डिमांड देखें, जो आंकड़ा है, जो चौंकाने वाला आंकड़ा है, और ये आंकड़ा हमें ही हमें नहीं पूरी सरकार को और सारे नीति नियाम, नियामकों को पता है। अगर आप ग्यारह मार्च से सात अप्रैल के बीच पावर की डिमांड में बढ़ोतरी देखें तो आपको आ, कोई दिखाई देगा कि ग्यारह मार्च से ग्यारह अप्रैल के बीच में, ग्यारह मार्च से ग्यारह अप्रैल के, के, के बीच में पावर की डिमांड जो है वो करीब करीब आठ मिलियन यूनिट, अस्सी मिलियन यूनिट से ऊपर निकल चुकी है। जो इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज का डेटा है वो इस समय 63.19 मिलियन यूनिट्स का का है 11 अप्रैल को, और यही शॉर्टेज एक महीने पहले 11 मार्च को 9.89 मिलियन यूनिट थी। यानी अगर आप 9 मिलियन यूनिट से तिरसठ मिलियन यूनिट की शॉर्टेज पर पहुंच गए हैं, जो ऑलमोस्ट चार गुनी से चार से पांच गुनी से ज़्यादा है।
चार बिल्कुल
तो इतनी इतनी उत्पाद इतना कम उत्पादन सिस्टम में आ रहा है। क्षमताएं हैं, क्षमताओं की बात नहीं जिस पर उन्होंने विस्तार से चर्चा की थी, और इसलिए यहां फिर वही स्थिति शुरू हो गई। रेलवे मिनिस्ट्री कोयला मिनिस्ट्री पर, कोयला मिनिस्ट्री पावर मिनिस्ट्री पर पर आरोप लगा रही है। इस पूरी ताजी प्रक्रिया में सबसे बड़ी खलनायक रेलवे दिखती है, और रेलवे पिछले साल भी कोयला के संकट में सबसे बड़ी विलेन थी। रेलवे ने समय पर ना तो वैगन्स और रैक की व्यवस्था की, कोयला है कोयल इंडिया के पास, पर वो समय पर पावर प्लांट्स के पास नहीं पहुंच पा रहा है। मुझे लगता है फिर कंपनी, फिर सरकार को इमरजेंसी लेवल के ऊपर बैठना पड़ेगा, सप्लाईज बढ़ानी पड़ेंगी, क्योंकि डिमांड और सप्लाई में जो गैप है वो बहुत बड़ा है, उसका नंबर हमने आपको बताया। और अगर रेलवे अपनी अतिरिक्त ताकत, अतिरिक्त अतिरिक्त वैगन के साथ कोयला नहीं पहुंचाता तो कई हिस्सों के लिए गर्मी बहुत मुश्किल होने वाली है,
मुश्किल होने वाली। और आज के बुलेटिन की शो की आखिरी खबर बहुत संक्षेप में लेकिन ज़रूरी खबर है। रेपो रेट भले ना बढ़ी हो, आरबीआई ने अपने पॉलिसी में नीतिगत दरों को भले चार प्रतिशत पर बरकरार रखा हो, लेकिन 10 साल की बॉन्ड यील्ड सोमवार को तीन साल के उच्चतम स्तर सात दशमलव एक नौ फीसद पर पहुंच गई। सर, बॉन्ड यील्ड पहुंच गई यानी कि सरकार को महंगा कर्ज मिलने लगा। नीतिगत दरें अभी भी चार फीसदी पर हैं। कर्ज बाजार, जो कर्ज लेने वाले लोग हैं उनके लिए क्या संकेत है?
बैंक ऑफ बड़ौदा ने अपनी लेंडिंग रेट, जो marginal cost of lending rate है, जो पैमाना है जिस पर कोई बैंक आगे अपने कर्ज लेने वाले लोगों को, चाहे वो उद्योग हो या वो उपभोक्ता हो, उनको कर्ज देने की जो दरें तय करता है, उसमें बढ़ोतरी कर दी है। यानी मुख्य धारा का एक सरकारी बैंक इस बात की घोषणा कर, कर करने लगा है कि ब्याज दरें बढ़ने वाली। और यहाँ से आप संकेत देख सकते हैं कि आरबीआई भले ही रेपो रेट ना बढ़ाए, उद्योग यह मान रहा है, कल उदय कोटक के बयान पर हमने चर्चा की थी, उद्योग यह मान रहा है कि ब्याज दरें बढ़ेंगी और बैंकों ने ब्याज दरें बढ़ानी शुरू कर दी हैं। तो यानी एक तरह से व्यवहारिक रूप से सारे सभी तरह से व्यवहारिक रूप से ब्याज दरें दरों की महंगाई का और बढ़ने का दौर शुरू हो गया है।
शुरू कर दी।
रिजर्व बैंक उसकी आधिकारिक रूप से घोषणा करे या ना करे, लेकिन बाजार को यह लग रहा है कि कर्ज अब महंगे हो रहे हैं।
बिल्कुल, यानी कि personal loan, car loan, home loan, आप कोई भी कर्ज लेने अगर बैंक के पास जाएंगे तो अब आपको ब्याज दरें महंगी दिखेंगी, पहले से ज़्यादा ईएमआई बनेगी। आज के इस शो में इतना ही सर, बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए, तमाम खबरों पर विश्लेषण के लिए। कल आपसे शाम को सात बजे फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Money9 के साथ। नमस्कार।
ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।